वेल्कम बैक एवरिवन आज मैं एक्स्प्लेन करने वाला हूं चैन्स ओमान का एपिसोड 17 अगर अपने पहले के एपिसोड्स नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाते उसे देख सकते हैं प्रफ ले लिश्ट आपको आपर मिल जाएगा तो आई बेना टा हाकिमा ने अपने कान को मेरे सीने से लगाया था और वह इसी बारे में सोच सोच कर सार्ग के साथ चलते रहता है सार्ग कोई भी सर्फेस पर स्विम कर सकता है इसलिए वो रोड के अंदर स्विम कर रहा होता है डेंग जी सोचता है कि अब मुझे समझ में आया कि अगर मेरे पेट में बटरफ्लाइज होगी यानि कि मेरे पास दिल है क्योंकि हाकिमा ने कल जब कान लगाया था तो उसे एक तित्री की पंक की फड़फडाने की आवाज आई थी और इसी से उसने कहा था कि मेरे पास दिल है डेंजी आगे चनता है और वो देखता है कि कुछ लोग कि क्यों ना मैं भी डोनेट करूं क्योंकि मेरे पास भी एक दिल है वो जाता है और कहता है कि मैं भी यहां डोनेट करना चाहता हूं तो है कि लड़की कहती है कि आप उस बॉक्स में जाकर डोनेट कर सकते हैं डेंजी अपना परस निकलता है और एक सिप का उसमें डाल देत प्रिन जी कहता है कि मैं भी यहां डोनेट कर सकता हूं तो कि मेरे पास भी एक दिल है वो लटकी कहती है कि thank you और हम full में फूल को दे रहे हैं वोर रहे हैं उन लोगों जो हमारी charity में डोनेट कर रहे है है और वो टिन जी को एक जाता है तो लड़की चौंग जाती है और डिंजी महां से चला जाता है डिंजी मन में सुचता रहता है कि माकिमा कितनी अच्छी है बस माकिमा से बात करने से मेरी सारी परिसानिया मुझसे चली गई वो गली गली चलते रहता है और सुचता रहता है कि माकिमा ने कहा है कि माकिमा के बारे में सुचता हूँ, हाँ मैंने कुछ लड़कियों के साथ दोस्ति की है किसी को किसभी किया है लेकिन मेरे दिल में माकिमा है, वो फिर खुद से वादा कहता है कि मैं सिर्फ माकिमा से ही बात करूँगा। उसके बाद मारिश होने लगती है डेंजी civ भागता कि तुम क्या भागल हुए हो तुम्हें बाहर नहीं आना है अगर तुम्हें किसी ने देख लिया तो कोई डर जाएगा और अगर ऐसा हुआ तो हमें पीछे की गलियों से भागना पड़ेगा तुम यहां से दूर हो और छिप जाओ उसके बाद सार प्रेविल वापस अंदर चला जाता है डिंजी को एक टेलफोन बूत दिखता है और उसके अंदर वो जाकर छिप जाता है वो सोचता है कि सारे डिविल्स का इतना अजीब सा नाम क्यों होता है उसके बाद डिंजी सोचता है कि मुझे एक छाता भी लेकर आना चाहिए था ताकि मैं इस बारिश से बच जाता अभी पता नहीं कितनी दिर बारिश यहाँ पर होगी उसके बाद वही टेलीफोन बूत में डिंजी देखता है कि एक लड़की आती है वो डिंजी को आकर कहती है कि हाई आज जादा ही बारिश हो रही है तो डिंजी कहता है कि हाँ वो लड़की कहती है कि मैंने मौसम के समचार में देखा था कि आज बहुत भारी बारिश होगी और वो हसने लगती है डिंजी सुचता है कि यह हस क्यों रही है और वो से पुछता है कि इसमें इतनी हसने वाली क्या बात है तो लड़की कहती है कि sorry और वो फिर से हसने लगती है डेंजी सुचता है कि ये क्या पागल हो गई है और पुछता है कि तुम्हारी दिक्कत क्या है तुम इतनी जादा हस क्यों रही हो डेंजी फिर से पुछता है कि तुम इतनी जादा क्यों हस तो वो कहती है कि sorry sorry लेकिन तुम्हारा चैरा मेरे कुतिक जैसे दिखता है जो की अब नहीं है तो डेंजी कहता है कि क्या मैं एक कुतिक जैसे दिखता हूँ और वो गुस्सा हो जाता है वो लड़की कहती है कि मुझे माफ करो सौरी और डिन जी उल्टी करने का नाटक करता है वो लड़की पुछती है कि क्या तुम ठीक हो और डिन जी वहीं फूल निकाल कर उसे सरप्राइस करता है और वो फूल वो लड़की को दे देता है वो लड़की कहती है एक वाह क्या जादू है तुम बहुत अच्छे हो वो लड़की कहती है कि फूल के लिए थैंक्स उसके बाद बारिस रुक जाती है डिंजी देखता है कि अब मुझे वापस काम पर जाना होगा वो लड़की कहती है कि मैं हाँ पास में ही पार्ट टाइम काम करती हूँ एक कैफे है अगर तुम कभी आना चाहो तो हाँ आ सकते हो और मैं तुमको इस फूल के लिए थैंक्यू भी कहूंगी वो जाते जाते कहती है कि याद से जरूराना डेंजी वहाँ खड़ा होकर उसे दिखते रहता है वो लड़की अपने दुकान के रास्ते से अपने दुकान पहुंचती है दुकान के अंदर आती है तो उसका बॉस कहता है कि तुम इतनी लेट क्यूं हो मैं तुम्हारा पेमें तो बस कहता है कि तुम्हें यह बता दिया है, तो साइड में जल्ली पहुच गया हूँ here लडकी कहते है कि क्या सच में उसके बाद बनकी के साथ बैठ जाती है और जो अपने बॉस को तो उसका बॉस कहता है कि तुम यहां पर कॉफी सबको देने आई हो खुद पीने नहीं लड़की कहती है पीछे लिए भी हमारे दुकान में कश्चम सिर्फ सुबह को आते हैं तो बस कहता है कि विस्वास नहीं होता और वो उन्हें कॉफी लाकर देता है डेंजी कहता है कि थैंक्यू लड़की कहती है कि क्या तुम्हें कॉफी पसंद आया तो लड़की हसने लगती है और कहती है कि तुम बहुत मजा किया हो वो डेंजी को टच करती है डेंजी सुचता है कि ये मुझसे बहुत ज़्यादा ही करीब है और ये मुझे देकर हस भी रही है वो लड़की कहती है कि मेरा नाम रीज है और तुम्हारा क्या है तो डेंजी कहत कि जो लोग मुझे पसंद करते हैं मैं भी उन्हें पसंद करने लगता हूं डेंजी मन में सोचता है कि मा की मा मेरी मदद करो नहीं तो मैं इसके लिए इसके पीछे पढ़ जाओंगा हाया कावा एक सिगरेट के पैकेट को डशीव में फेकता है और देखता है कि वो लड़की यानि की एंजल बैख कर आइसक्रीम खा रही होती है हाया कावा कहता है यह तुमने तीसरा आइसक्रीम खा लिया तुम और कितने आशक्रीम आपर खाऊगी जल्दी करो हमें पैट रॉलि पर भी जाना है तो एंजन डेविल कहती है आइसक्रीम खाने से भी मैं ठक जाती हूँ क्योंकि इसमें भी काफी सक्ती लगती है और मैं काम नहीं करना चाहती है कि तुमको पता है कि हमें गंडविल का लोकेशन मिल गया है और उसके लिए एक ग्रूप बनाया जा रहा है और अगर मैं और बड़ बड़ डेविल्स को मारूंगा और मैं भी वहां जॉइन कर पाऊं तो है कावा कहता है कि चुप रहो जल्दी यहां से उठो और हमें काम पर भी जाना है यह तो मैं सब को बता दूंगा कि तुम कोई काम के नहीं हो और वो तुम्हें एक डेविल के तौर पर खत्म कर देंगे तुम्हें क्या चाहिए तो एन्जे डेविल करती है कि हां तुम हाय कावा सुचता है कि माकिमा ने कहा था कि यह सबसे ज़्यादा तागत वर इंबर है लेकिन यह बहुत आलसी है अगर तुम्हें गंडेविल को खत्म करने वाला ग्रूप को जान करना है तो तुम्हें इसके साथ रहना पड़ेगा हाय का वक कहता है कि मुझे नहीं लगत जन्म लिया था उस गाउं के सारे लोगों को इसने खत्म कर दिया था और उनके टागत को हत्यार बना दिया था मकीमा कहते है कि जिस चीछ कर सकती है और इसके पास जो हथियार है उसमें काफी अलग पावर है जैसे कि ये एक भूत को काट सकती है अपनी तलवार से जो दिखता भी नहीं है तुम इसके साथ रहने का नाटक करो और ये साच में तुम्हारे साथ काम करेगी ये पहले की बात थी और अभी हाया कावा ए एक डेविल को खत्म किया, इसके ब्लड को मत छुना, नहीं तो तुम इसके ब्लड का वेपन बना दोगी, एंजल डेविल कहती है कि ये कितना अच्छा है, देखो, एंजल डेविल कहती है कि ये बहुत टेस्टी लग रहा है, यहाँ पर एक इंसान है, हायकावा कहता है कि मैं एक डेविल हूँ एंजल बाद में और वो कहती है कि मैं इसे नहीं मारूंगी तो हाय कावा उसे खत्म कर देता है और वो कहता है थैंक यू हाय कावा कहता है कि मैं तुम्हारे साथ अब रहने का नाटक भी नहीं कर सकता तो वो कहता है कि नहीं हम एक साथ रह सकते हैं और ह पाय कावा उसके साथ रहता है अभी डेंग जी वही कैफे के बाव खड़ा रहता है और सोचता रहता है वो सोचता है कि माकीमा नहीं मेरा दिल मेरे लिए खोजा है और मेरा दिल माकीमा को ही बिलॉंग करता है वो दर्वाजे के सामने खड़ा रहता है और सोचते रहता है कि लेकिन मेरा बॉडी कुछ और कह रहा है वो दरवाजे के अंदर जाता है तो रीज कहती है कि देखो एक कस्टमर आ गया देंजी कहता है कि आज मैं यहीं लंच करूँगा तो रीज कहती है कि डेली पूरे वीक में यहां का खाना अच्छा नहीं होता है तो देंजी कहता है कि नहीं ठीक है यहां का खाना वहां का माली कहता है कि यहां का खाना अच्छा है तो रीज कहती है कि तुम्हारा टेस्ट खराब है देंजी मेनू देखता है और कहता है कि मुझे करी, आइस क्रीम और राइस चाहिए रिस कहती है कि तुम मेरे टेबल पाकर खा सकते हो डेंजी कहता है कि नहीं मैं ठीक हूँ तुम पढ़ाई कर रही हो और तुम साथ में काम भी करती हो रिस कहती है कि तुम स्कूल नहीं जाते न और सिर्फ तुम 16 साल के हो तुम्हारी हालत तो मेरे से भी खराब है डेंजी कहता है कि मुझे नहीं पता रिस कहती है कि एक लड़का जो स्कूल भी नहीं जाता और डेविल्स को हंट करता है एतनी कम उम्र में कितना अजीब है रीस कहती है कि मैं तुम्हारे ही टेवल पाया कर पढ़ती हूँ थोड़ा जगा बनाओ वो कॉपी में कुछ लिखती है और डेंजी को कहती है कि क्या तुम्हें पढ़ने आता है डेंजी उसे पढ़ता है और वो कहती है कि तुम बहुत अच्छा कर रहे हो वो हसती है डेंजी बहते हुए पानी से कहता है टाइफून तो उसमें सवा जाती है क्या वो कहता है कि डेविल्स को चांस हो का दिल क्यूं चाहिए तो वो कहता है कि तुम इसे मतलब नहीं होना चाहिए तुम बस ये काम करो कि तुम अपना काम पूरा करो और वो कहता है कि ये लंबा रिष्टा हो सकते हैं हमारे बीच का क्योंकि उसे करने में तुम्हें काफी समय लगेगा वो आदमी कहता है कि मैं चांसवा का दिल लाओंगा और तुम मुझे अपनी पूरी जिन्दगी पाउर यूस करने दोगे तो टाइफून कहता है कि तुम ध्यान रखना क्योंकि जिसके पास भी मार। kokा दिल होता है वो बोर डेविल को ख़़त्म कर सकता है तो आदमीं कहता है क्योंकी डेविल स्माट नहीं होते हैं मैंने एक चैना के डेविल रखन शाहा था जॉब के लिए और कहता है कि मेरे पास हम ज़्तुमिं को जाते हम चाहीं द्हून कि मैं उसके दिल को खोज रहा है वो एक classroom में जाते हैं और रीस बोड पे लिखती है one plus one और पुछती है कि इसका answer क्या है तो डेंजी कहता है कि टू रीस कहती है कि बहुत अच्छे तुम सीख रहे हो उसके बाद डेंजी सुचता रहता है कि क्या school ऐसे ही होता है इसमें और कुछ खास नहीं है उसके ब जाँ मेंजी और पहीं हो उसके बाद उसके बाद चाने कि बाद कर दो नहीं है